दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टीसीएस यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज की पिछले 10 सालों की परफॉर्मेंस के बारे में, कैसे इस स्टॉक ने शानदार तरीके से ग्रोथ दिखाई है, कंपनी का पिछले 10 सालों में कितना प्रॉफिट ग्रोथ रहा है, कितना रेवेन्यू ग्रोथ रहा है, एंड अगर हम प्राइस के बेसिस पे देखें तो किस तरीके से इसमें प्राइस की मूवमेंट देखने को मिली है, साथ ही कंपनी ने बोनस कितनी बार दिया है वो भी जानने वाले हैं। टीसीएस ऑलरेडी आपको पता होगा इंडिया की लार्जेस्ट आईटी कंपनी देखने को मिलती है एंड 11 लाख करोड़ से इसका ज़्यादा मार्केट कैप भी नज़र आता है। अब अगर हम बात करें इसकी परफॉर्मेंस की तो 2014 में ये स्टॉक अप्रॉक्सीमेट एक हज़ार इक्यासी के आसपास देखने को मिलता था एंड 2014 से 2015 में इस स्टॉक ने कुछ भी ग्रोथ नहीं दिखाई थी। 2014 से 2015 तक इस स्टॉक में तीस रुपये की गिरावट देखने को मिली, अप्रॉक्सीमेट ये एक हज़ार पचास रुपये पे आ गया एंड 2015 से 2016 में भी सेम चीज़ देखने को मिली, स्टॉक में कोई भी ग्रोथ नहीं हुई थी। 2016 तक ये स्टॉक वापस थोड़ा सा और नीचे गया और एक हज़ार अड़तीस रुपये के आसपास देखने को मिलता था। बट उसके बाद मार्केट में थोड़ा सा आईटी स्टॉक्स के लिए मोमेंटम बनना स्टार्ट हुआ और वहीं से टीसीएस की एक ग्रोथ अच्छी खासी देखने को मिली। 2016 में ऑलरेडी अगर हम देखें तो जो स्टॉक 1080 पे पिछले दो साल पहले देखने को मिल रहा था 1038 पे आ चुका था। एंड वहीं अगर हम बात करें कंपनी की 2017 की प्राइस की तो 2017 में ये स्टॉक 1038 से बढ़कर हो चुका था बारह सौ नौ रुपये। 2017 के बाद वापस अगले साल में इस स्टॉक में अच्छा मोमेंटम बना एंड स्टॉक 2018 में पहुंच चुका था 1720 रुपये के आसपास। 2018 में ही कंपनी की तरफ से बोनस का अनाउंसमेंट देखने को मिलता है एंड वन रेशो वन का यहाँ पर कंपनी ने बोनस दिया, यानी जिन लोगों के पास भी एक शेयर था उन लोगों के शेयर्स कंपनी ने डबल कर दिए। 2018 के बाद 2019 में वापस इस स्टॉक में अच्छी ग्रोथ देखने को मिली और स्टॉक 2030 रुपये तक पहुंच चुका था। अब 2019 से 2020 की अगर हम बात करें, हालांकि कोविड की सिचुएशन रही बट मार्केट में एक बार गिरावट हुई, उसके बाद काफ़ी शानदार रिकवरी या रैली भी देखने को मिली थी एंड टीसीएस 2030 रुपये से 2740 रुपये तक 2020 में पहुंच चुका था। देन उसके बाद 2021 में अगर हम देखें तो और शानदार ग्रोथ देखने को मिली एंड स्टॉक 2740 रुपये से बढ़कर पहुंच चुका था 3615 रुपये। अगर हम देखें तो 3615 रुपये का इसका एक बहुत ही शानदार और अच्छा खासा बड़ा लेवल हमको 2021 में देखने को मिला। उसके बाद मार्केट में काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी रही है, आईटी के स्टॉक्स के लिए काफ़ी ज़्यादा मार्जिन्स का इशू रहा, काफ़ी पैनिक हमको देखने को मिला एंड स्टॉक में थोड़ी सी करेक्शन देखने को मिली। साल 2022 की अगर बात करें तो अप्रॉक्सीमेट बत्तीस सौ रुपये के आसपास स्टॉक देखने को मिला है एंड 2023 की अगर हम बात करें तो थोड़ा सा और नीचे आया और लगभग लगभग इकतीस सौ तीस रुपये के आसपास ये स्टॉक हमको देखने को मिलता है। अब 2014 से 2023 तक अगर हम देखें 10 साल के अंदर स्टॉक वैल्यूएशंस वाइज तीन गुना हो चुका एंड शेयर्स की अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो वो डबल हो चुके हैं क्योंकि कंपनी ने वन रेशो वन का बोनस दिया था।
और अगर ओवरऑल आप कैलकुलेशंस निकालोगे तो जो आपका स्टॉक एक हज़ार इक्यासी पे देखने को मिल रहा था वो अप्रॉक्सीमेट बत्तीस सौ रुपये के आसपास है एंड जो शेयर्स का वॉल्यूम था वो भी डबल हो चुका। टेन ईयर्स की रिवेन्यू ग्रोथ की बात करें तो कंपनी चौदह परसेंट रिवेन्यू ग्रोथ प्रूव करती हुई नज़र आ रही है। वहीं अगर हम प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो टेन ईयर की प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पर कंपनी की लगभग बारह परसेंट के आसपास देखने को मिलती है। एंड वहीं अगर हम प्राइस की ग्रोथ की बात करें, ऑन एन एवरेज आपको प्राइस में कितनी ग्रोथ मिल रही है, तो 10 साल का अगर हम on an average price growth निकालें 17 परसेंट आपको ग्रोथ देखने को मिल रही है। यानी कि जो हम बैंक में एफडी में रिटर्न्स देखते हैं या बैंक में इंटरेस्ट देखते हैं कि पाँच परसेंट मिल रहा है, छः परसेंट मिल रहा है, अगर आप टीसीएस का निकालोगे तो on an average price growth सत्रह परसेंट के आसपास यहाँ पर हमको देखने को मिलती है। तो इससे आपको पता चलेगा कि क्या पावर होती है इन्वेस्टिंग की। एक अच्छी कंपनी में सही समय पे पैसा लगाकर अगर आप छोड़ देते हैं तो वो अकेला इतना दमखम रखती है कि वो अच्छी कंपनी आपको आने वाले 10, 15, 20, 30 साल में इतनी ग्रोथ दे देगी, इतनी ग्रोथ दे देगी जितनी बैंक में या बैंक की एफडी में कभी भी नहीं मिलने वाली। तो इसलिए आप अच्छे स्टॉक्स को पिक कीजिए, डरिए मत कि स्टॉक महंगा है, महंगा है ठीक है, वो महंगा इसलिए है क्योंकि वो एक अच्छा स्टॉक है, वो एक अच्छी वैल्यूएशन डिजर्व करता है, इसलिए वो एक महंगा स्टॉक है। तो अच्छे और महंगे स्टॉक में पैसा लगाइए, लॉन्ग टर्म के लिए लगाइए, काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको उन स्टॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। फिलहाल इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेक श्योर लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। एंड इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो अगर आप लोगों को चाहिए तो स्टॉक का नाम हमें सजेस्ट कीजिए, जल्द से जल्द हम डाटा सर्च करके उसकी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करेंगे।